नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Manish Nigam है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं kas madhu Syrup के बारे में, जो कि पूरी तरह से आयुर्वेदिक है। डिटेल में आपको बताने वाला हूं इस सिरप के बारे में, क्या इसके benefits हैं, क्या इसके side effects हैं, क्या इसके uses हैं, क्या इसकी doses हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन ज़रूर दबा लें, ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, ये kas madhu का Syrup है। और सबसे पहले मैं इसके इंग्रेडिएंट की बात कर लेता हूँ, क्या इसके अंदर कंटेंट है। तो कंटेंट आप इसमें इसमें देख सकते हैं, यशमती मधु है, काईफल है, यशका है, पान के पत्ते हैं, पीपल है, और भी इसके अंदर आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट इसमें शामिल है। दोस्तों, इसको बनाने वाली कंपनी का नाम टुलिसन फार्मा है। टुलिसन फार्मा एक आयुर्वेदिक कंपनी है जो कि दिल्ली के अंदर है। ये kas madhu का Syrup आपको भारत के किसी भी मेडिकल स्टोर पर बड़ी आसानी से मिल जाएगा। आ, इसको ख़रीदने के लिए किसी डॉक्टर के पर्चे की ज़रूरत नहीं होती। ये ओटीसी है। ओटीसी मतलब ओवर the counter. ये बिना डॉक्टर के पर्चे के भी आपको मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध है। तो आप इसको चाहें तो ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हैं। अब वो आपकी मर्जी है, चाहे आप मेडिकल स्टोर से ख़रीदें, चाहे आप इसको ऑनलाइन मंगाएं। दोस्तों, इस kas madhu Syrup का यूज़ कफ के लिए किया जाता है। खांसी हो, जुकाम हो, नज़ला हो, उस कंडीशन में आप kas madhu Syrup का यूज़ कर सकते हैं। और इसके price रेंज की बात करूँ तो इसका price है पिचासी रुपये, तीन आ, तीन साल की एक्सपायरी के साथ आपको मिलता है। और इसमें doses आप देख सकते हैं, इसमें अडल्ट की doses भी इसमें लिखी हुई हैं। एक से दो चम्मच दिन में तीन बार विद गर्म पानी के साथ आप इसमें ले सकते हैं। इसी तरह बच्चों को भी दे सकते हैं, आधा चम्मच दिन में तीन बार गुनगुने पानी के साथ। दोस्तों, हंड्रेड एम एल की शीशी है, जिसका price रेंज मैंने आपको बता दिया है, पिचासी रुपये इसकी रेंज है। और अंदर से मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरह की ये शीशी है इसकी kas madhu Syrup की। तो दोस्तों, ये kas madhu का Syrup है। तो काफ़ी benefits मिले हैं। खांसी की सर्वोत्तम दवा, अल्कोहल रहित। हाँ, इस दवाई के अंदर किसी भी तरह का अल्कोहल नहीं है, जिसके कारण हल्का सा नशा हो जाता है। जब भी हम कोई अंग्रेज़ी दवा दवा लेते हैं खांसी की, तो उसमें थोड़ा सा नशा होता है, जिससे हमें थोड़ी नींद आ जाती है। इस सिरप के अंदर ऐसा कुछ नहीं है, बिल्कुल अल्कोहल फ्री ये medicine है। और इसके आप फ़ायदे देख सकते हैं, खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, गले में, फेफड़ों के अन्य रोगों में अपूर्व गुणकारी औषधि पूरे परिवार के लिए पूर्ण सुरक्षित एवं प्रभावशाली है। तो दोस्तों, सबसे बड़ा फ़ायदा यह है, इसमें किसी भी तरह का अल्कोहल की मात्रा नहीं है, जिसके कारण हमें हल्का सा नशा हो या नींद आने लगे। और एक बार मैं आपको इसके अंदर एक इसकी छोटी सी बुक आती है, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ।
ये देखिए दोस्तों, सूखी व बलगम वाली खांसी में तुरंत राहत पहुंचाता है। यह नज़ला व जुकाम में गुणकारी है। बच्चों व बड़ों सभी के लिए पूरी तरह से सुरक्षित है। हानि रहित आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों का योग है। फ्लू में भी लाभकारी है। खांसी की सर्वोत्तम दवा। तो दोस्तों ये कास मधु के benefits हैं और सबसे बड़ी बात प्योर आयुर्वेदिक, इसका किसी भी तरह का कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आप इसको ले सकते हैं, तीन साल की एक्सपायरी के साथ मिलता है और इसको शीशी खोलने के बाद भी ये शीशी ख़राब नहीं होती। आप एनी टाइम तीन साल के अंदर कभी भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं और मात्र पिचासी रुपये की रेंज में सौ एम एल की शीशी आपको मिल जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों में शेयर कर देना और मुझे comment करके ज़रूर बताना। Bye bye, thank you so much.